खाना का जाना देखने वालों को संजीर कपूर का प्यार भरा नमस्कार वै दक्षिन भारत का खाना साउथ इंडिन फूड टेस्टी डिलिशस बहुत बढ़या बढ़या खाने होते हैं डिशिज होती हैं तो शुरुबात करते हैं एक खेल्दी दिश के साथ जिसमें धेर सारा लसन है लेकिन घरयाली बहुत जादा है यहां पतियां है और चावली की पतियां हम इस्तमाल करेंगे इस दिश में बहुत सिंपल है अब क्या चाहिए यह देखिए पैसे किसी भी ग्रीन से बना सकते हैं यहां पर मैं चावली लीव के साथ बना रहा हूँ यह देखिए पजार में मिल जाते हैं अच्छी दरा से धोलें और उसके बाद इसे काट लें यह देखिए और अब इसे बनाने के लिए पैन मेरे पास बहुत जल्दी बन जाती है इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता हेल्दी भी है टेस्टी भी है दिलिश्यस है तीखी भी है तो यह इसके लिए मैं यह लाल मिर्च इसमें हमें लसन थोड़े जादा चाहिए तो यह जालिक लोग्स अच्छा इसे आप ऐसे भी डाल सकते हैं नहीं तो थोड़ा सा क्रश करके यह लसन और इसे इस तरह से हलक अब यह जो तेल है इसके अंदर राइ मस्टर्ड सीज और उसके साथ साथ यह जैसे ही थोड़ा सा उटना शुरू हो जाए और अब इसके अंदर यह लाल मिर्च करी पत्ते और यह लसन यह तारी चीज़ें यह जै और अब इसके अंदर यह जो चावली लीव्स हैं जैसे मने आपको बताया कि इसको आप बना सकते हैं पालक के साथ भी हरी पत्तियां बहुत अच्छी बनती हैं यह इसमें ले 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 इसमें नमक डाल लेते हैं सॉल्टी पेस नमक स्वाद अनुसार थोड़ा सा पानी जराय से पकने देते हैं अब क्या चाहिए मुझे यह रोस्टेड पीनट्स थोड़े से यह पीस के एकड़म महीन नहीं पीसना थोड़ा सा मोटा रखना है लेकिन जादा मोटा भी नहीं रखना है यह देखें यह चावली के साथ में लसन धेर सारा और लाल मिर्च भी इसके अंदर नमक भी और अब इसके अंदर डालते हैं यह पीनट्स जो रोस्ट किये हुए हैं और उसके साथ साथ से हमने अब यह जो है तयार खाने के लिए टेस्टी डिलिश्यस आप खा के देखेंगे और जैसे मैंने बताया कि पालक के साथ भी से बना सकते हैं आप आप बना के देखें इतनी बहया होती है कि दाल हो साथ में यह सबजी हो और थोड़ी दही रोटी चाबल कुछ भी खाने का जो है वाव वाव अच्छा इसमें वैसे नारियल बिल्कुल नहीं है वह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कई लोग ऐसे हैं खास तौर से नौर्थ मैं वैसे सूचते है कि जितने भी तक्षिन भारत की चीजें होती हैं साथ इंडिन चीजें होती है उसमें नारियल भरा हु जाए चार गट्टी चबली के पत्ते कटे हुए एक बड़ा चमच तेल एक छोटा चमच राई चार सूखी लाल मेर्चें बीस करी पत्ते दस लेसन की कलियां पिसी हुई नमक स्वादनुसार और दो बड़े चमच भुनी मुंपली खुटी हुई इसे बनाने के लिए एक के लाल मेर्चा माते के लिए मा एक चमच नमक स्वादनुसार अग्रशा त